दोस्तों कैसे है आप? मैं इकबाल आपका IQ टेकनिकल में स्वागत करता हूँ आज हम कंपेरेजन करेंगे Realme 6 और Redmi Note 9 Pro का क्योंकि इन दोनी फोन्स के बेसिक वर्जन का प्राइस सेम है 12,999 रुपे तो शुरुआत करते हैं डिस्पले से और Redmi Note 9 Pro में 6.67 इंच का Full HD Plus Whole Punch डिस्पले है जिसे Redmi Dot डिस्पले कहता है और Realme 6 में 6.5 इंच का Full HD Plus Whole Punch डिस्पले देखने को मिलता है और इसके डिस्पले का refresh rate 90 Hz है तो obviously Realme 6 का डिस्पले ज़्यादे स्मूज है Redmi Note 9 Pro के डिस्पले से Redmi Note 9 Pro में Gorilla Glass 5 की protection दी वी है और Realme 6 में Gorilla Glass 3 की बैटरी की बात करें तो Redmi Note 9 Pro में 5020 MHz की मैसिब बैटरी देखने को मिलती है और Realme 6 में 4300 MHz की बैटरी देखने को मिलती है Realme 6 की बैटरी Redmi Note 9 Pro से थोड़ी कम है लेकिन 30 Watt Flash Charge इसके साथ आता है अच्छी बात यह है कि दोनी फोन के बाक्स में Fast Charger हमें साथ में मिल जाता है अब बात करते है कैमरा की आज के टाइम में फोन में कैमरा तो इतना important हो गया है कि ऐसा लगता है कि फोन कॉलिंग के लिए नहीं फोटो शूट के लिए ही बनाया जा रहा है रेड्मी नोट 9 Pro के बैक में 48 मेगा पिक्सल का AI Quad Camera का सेटप देखनों को मिलता है जिसमें 8 मेगा पिक्सल का लट्रावाइड अंगल कैमरा 5 मेगा पिक्सल का मेक्रो सेंसर और 2 मेगा पिक्सल का देप्ट सेंसर भी साथ में आता है और वही Realme 6 के रियर में 64 Megapixel का AI Quiet Camera का सेटप देखनों को मिलता है और इसमें भी 8 Megapixel का Ultra Wide Angle Camera देखनों को मिलता है 2 Megapixel का Macro Sensor और 2 Megapixel का Depth Sensor इमेजेस तो दोनी फॉन्स के इच्छी देखनों को मिलेंगी लेकिन जूम करने पर Realme 6 की इमेजेस 64 Megapixel की कैमरे की वज़े से ज़्यादा शार्प नजर आएंगी अब बात करते हैं इन डिस्प्ले कैमरा की क्योंकि इन दोनी फोन्स के होल पंच में सेल्फी कैमरा चुपा हुआ है इसलिए ये इन डिस्प्ले सेल्फी कैमरा कहलाता है दोनों ही फोन्स के फ्रंट में 16 Megapixel का सेल्फी कैमरा मिल जाता है जिससे आप अपने संदर मुखडी के अथी संदर तस्वीरे खीच सकते हो साथ ही फोन को अनलॉक भी कर सकते हो अब बात करते हैं फोन की जान प्रोसेसर की Redmi Note 9 Pro में Snapdragon का 720G प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि बिल्कुल नया है और पावरफुल भी है और Realme 6 में MediaTekka Helio G90T प्रोसेसर देखने को मिलता है जो थोड़ा पुराना है लेकिन बहुत ही पावरफुल है यही प्रोसेसर हमें Redmi Note 8 Pro में देखने को मिला था परफॉमस पे Realme 6 अपने प्रोसेसर की वज़े से Redmi Note 9 Pro से आगे निकल जाता है ट्रिपल कार्ट स्लोट दोनी फोन में देखने को मिलता है और दोनी फोन Android 10 पर रन करते है वेट की बात करें तो Realme 6 191 ग्राम का है और Redmi Note 9 Pro 209 ग्राम का है यह थोड़ा बल्की है अपनी बैटरी की वज़े से फिंगर्पेंट सेंसर दोनी फोन में साइड मौन्टेट दिये वे Realme 6 का बैक पॉली कॉर्पनोट का है और Redmi Note 9 Pro के बैक में भी Gorilla Glass 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है ग्लास की वज़े से Redmi Note 9 Pro ज्यादा प्रीमियम लगता है कलर्स की बात करें तो Redmi Note 9 Pro तीन कलर्स में देखने को मिलता है ब्लैक, ब्लू और वाइट और Realme 6 दो कलर्स में देखने को मिलता है ब्लू और वाइट वैरियंस की बात करें तो Redmi Note 9 Pro दो वैरियंस में देखने को मिलता है 4GB RAM 64GB sटोरेज और 6GB RAM 128GB sटोरेज 464 की प्राय से 12,999 रुपे और 6GB 128 की प्राय से 15,999 रुपे Realme 6 दो त्री वारियंस में देखने को मिलता है 4GB RAM 64GB sटोरेज 6GB RAM 128GB Storage और 8GB RAM 128GB Storage 464 की प्राइस है 12,999 रुपे 6GB 128 की प्राइस है 14,999 रुपे और 8GB 128 की प्राइस है 15,999 रुपे अब आते हैं कॉंक्लीजन पर तो दोने फोन्स एक दूसरे से इस्पेक्स में कहीं न कहीं आगे निकल जाते हैं जैसे Redmi Note 9 Pro की बात करें तो क्योंकि इसमें 90 रिफ्रेश रेट का डिस्प्ले है 30W का फ्लेश चार्जर साथ आता है और सबसे एहम बात इसका प्रोसेसर Helio G90T जो इसको बहुत ही पावरफुल बना देता है और हाँ 64 Megapixel का Quad Camera का सेटप इसलिए यहार Realme 6 Clearly Winner निकल कर आता है Redmi Note 10 Pro से आपको इन दोनों फोन्स में से कौन सा फोन पसंद आया कमेंट करके बताना तो बस आज के वीडियो में इतना ही रही जिंदगी तो फिर मुलाकात होगी नए टॉपिक पर नई बात होगी जब तक अपना और अपनों का केर कीजिए वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेर कीजिए जय हिंद जय भारत